दिल्ली के पांडव नगर इलाके में मां से मजाक करना एक युवक को नागवार गुजरा और उनके फूफा की चाकू मारकर हत्या कर दी। मजाक का विरोध करने पर फूफा ने युवक को थप्पड़ मार दिया। मृतक अपने साले की तेरहवीं में शामिल होने के लिए मेरठ आया था। घटना के बाद आरोपी फरार हो गया था, जिसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने शव का पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया है। मृतक की शिनाख्त किठोर मेरठ यूपी निवासी विजय उम्र 45 के रूप में हुई है। वह अपनी पत्नी के साथ मेरठ में रहता था। उसका कोई बच्चा नहीं था। कुछ दिन पहले ही कोटला गांव पांडव नगर निवासी उसके साले सुभाष की कैंसर की बीमारी से मौत हो गई थी। विजय गुरुवार को अपने साले के तेरहवीं में शामिल होने के लिए दिल्ली आए थे। विजय दिन में तेरहवीं में शामिल होने के बाद वह रात में पास ही रहने वाले दूसरे साले के घर चले गए थे, जहां पर कुछ रिश्तेदारों के साथ शराब पीने लगे। इस दौरान विजय अपने साले की पत्नी से मजाक करने लगा। यह बात वहां बैठे साले के बेटे आकाश को नागवार गुजरी। आकाश के विरोध करने पर विजय ने उसे थप्पड़ मार दिया, जिससे आहत होकर आकाश सब्जी काटने वाला चाकू लेकर आया और विजय पर ताबड़तोड़ हमला कर दिया। परिवार वालों ने उसे पास के लाल बहादुर शास्त्री अस्पताल में ले गए, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। अस्पताल से पुलिस को घटना की जानकारी मिली। घटना के बाद आरोपी मौके से फरार हो गया था। बताया जा रहा है कि शुक्रवार सुबह आकाश को फूफा की मौत का पता लगा तो खुद ही थाने आकर आत्मसमर्पण कर दिया। हालांकि पुलिस ने उसकी गिरफ्तारी करने की बात कह रही है। पुलिस उसके कब्जे से हत्या के मामले में इस्तेमाल करने वाला चाकू बरामद कर लिया है। पूछताछ में आरोपी ने बताया कि उसका मकसद फूफा की हत्या करना नहीं था। मां से मजाक करते देख उसे गुस्सा आ गया और उसने घटना को अंजाम दे दिया। विजय के परिवार वालों ने आशंका जताई है कि वारदात में परिवार के अन्य लोग भी शामिल हैं, जिसकी पुलिस जांच कर रही है। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.